हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा jeans के बारे में। Jeans सब denim कपड़े से बने एक विशिष्ट प्रकार के पैंट को संदर्भित करता है। यहाँ उनकी उत्पत्ति का संक्षिप्त विवरण दिया गया है। Denim का जन्म। कहानी की शुरुआत denim नामक कपड़े से होती है। Denim की उत्पत्ति मध्य युग के दौरान फ्रांस के Nîmes शहर में हुई थी। कपड़े को serge de Nîmes कहा जाता था, जिसका नाम शहर और इसे बनाने में इस्तेमाल की गई बुनाई तकनीक के नाम पर रखा गया था। ऐसा माना जाता है कि denim शब्द de Nîmes से ही विकसित हुआ है। Jeans का जन्म। जिस आधुनिक jeans से हम परिचित हैं, उसे 19वीं शताब्दी के मध्य में संयुक्त राज्य अमेरिका में Levi Strauss नामक एक जर्मन अप्रवासी द्वारा बनाया गया था। अठारह में Levi Strauss, एक व्यापारी, California Gold Rush के दौरान San Francisco, California चले गए। उन्होंने देखा कि खनिकों और श्रमिकों को टिकाऊ कपड़े की जरूरत थी जो उनके कठोर कार्य का सामना कर सके। इस आवश्यकता को पूरा करने के लिए Levi Strauss ने अठारह में Jacob W. Davis नामक एक दर्जी के साथ साझेदारी की। Davis के पास पेंट पर जेब मक्खी के आकार जैसी जेबों के तनावपूर्ण बिंदुओं पर rivets का उपयोग किया। यह विचार बहुत अनूठा था जो कि कारगर और सफल रहा। उनके पास इस विचार को patent कराने के लिए आवश्यक धन नहीं था, इसलिए उन्होंने Levi Strauss के साथ साझेदारी की। साथ में उन्होंने 20 मई अठारह को अपने riveted pant design के लिए patent प्राप्त किया। इस नीली jeans की आधिकारिक जन्मतिथि माना जाता है और इसी दिन को इस नीली jeans की आधिकारिक जन्मतिथि माना जाता है। जैसा कि आज हम जानते हैं, नीली jeans, जिसे अक्सर कमर चोगा कहा जाता है, तांबे के rivets के साथ denim कपड़े से बनाई गई थी और वे अपने स्थायित्व के कारण श्रमिकों के बीच एक पसंदीदा पोशाक बन गई। Jeans का लोकप्रिय होना। आरंभ में jeans मुख्य रूप से मजदूरों, खनिकों और काउबॉय द्वारा मजबूत वर्क वियर के रूप में पहनी जाती थी। हालांकि इसकी लोकप्रियता धीरे धीरे आगे बढ़ने लगी। बीसवीं सदी के मध्य में jeans विद्रोही युवा संस्कृति से जुड़ गई। खासकर 1950 और 1960 के दशक के दौरान जेम्स डीन और मार्लन ब्रांडो जैसी फिल्मों और लोकप्रिय हस्तियों ने फैशन की दुनिया में jeans को प्रतिष्ठित किया। 1980 और 90 के दशक तक jeans दुनिया भर में छा गई और कैजुअल ड्रेस के रूप में उभर कर आई। आज jeans सभी उम्र और हर तरह की पृष्ठभूमि वाले लोगों द्वारा पहनी जाती है। इसे विश्व स्तर पर सबसे लोकप्रिय और स्थायी फैशन आइटम माना जाता है। तो दोस्तों, हमारी ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।